हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों, पिछले लेक्चर में हम लोगों ने मन कविता पढ़ी, उससे बहुत सारी प्रेरणा मिली आपको हाइकू से। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Hindi का पांचवा चैप्टर गोवा जैसा मैंने देखा, और इसके कवि राइटर हैं, लेखक हैं विनय शर्मा। तो इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ तिहत्तर में उज्जैन में हुआ था, मध्य प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट में। और विनय शर्मा की अधिकांश लेखन उनके अनुभवों पर आधारित होती है। ज़्यादातर ये ट्रैवलॉग लिखते हैं, मतलब कि जो भी उन्होंने एक्सपीरियंस किया है वो लेखन के तौर पर लिखते हैं। और ये अपने व्यंग्य और ललित निबंध के लिए भी जाने जाते हैं। व्यंग्य और ललित निबंध के लिए ये प्रचलित हैं। तो इसमें उन्होंने यात्रा वर्णन किया है, किस तरीके से वो गोवा गए और वहाँ की जीवन शैली, त्यौहार, इन सभी का वर्णन किया है उन्होंने। तो चलिए लेसन पढ़ते हैं। गोवा यह नाम सुनते ही अभी का मन, सभी का मन तरंगायित हो उठता है, और हो भी क्यों ना। यहाँ की प्रकृति, आबो हवा और जीवन शैली का आकर्षण ही ऐसा है कि पर्यटक खुद ब खुद यहाँ खींचे चले जाते हैं। मतलब राइटर कहते हैं कि गोवा जैसे ही हम लोग नाम सुनते हैं तुरंत हमारा मन एकदम तरंगायित हो उठता है, मतलब उमंग से भर जाता है। और हो भी क्यों ना, यहाँ की प्रकृति कितनी अच्छी है, यहाँ का आबो हवा कितना अच्छा है, जीवन शैली कितनी अच्छी है, लाइफ स्टाइल का आकर्षण ऐसा है कि जो पर्यटक मतलब जो ट्रैवलर्स होते हैं वो खुद ब खुद यहाँ पर खींचे चले आते हैं। देश के एक कोने में स्थित है, फिर भी ये छोटा सा राज्य है, फिर भी ये देश के पर्यटकों के दिल की धड़कन है। यही कारण है कि मैं भी अपने परिवार के साथ इंदौर से गोवा जा पहुंचा। मतलब राइटर इंदौर से कहाँ गए, गोवा जा पहुँचे। खंडवा से मेरे साढ़ू साहब का भी सपरिवार हमारे साथ शामिल हो गए। मतलब खंडवा से इनके जो साढ़ू साहब थे उन वो भी अपने परिवार के साथ शामिल हो गए। तेईस नवंबर को जब गोवा एक्सप्रेस मड़गांव रुकी तो सुबह का उजास हो गया, मतलब सुबह हो गई थी। एक टैक्सी ने हॉर्न बजाया और मेरा ध्यान खींचा और तुरंत ये उसमें बैठ गए। टैक्सी एक पतली सी सड़क पर दौड़ पड़ी। शीतल हवा के झोंके से मेरा मन प्रसन्न हो गया और यात्रा की सारी थकान मिट गई। हवा जैसे ही हम लोग जानते हैं कि जैसे ही हम लोगों को ठंडी हवा मिलती है तो थोड़ी बहुत थकान कम हो जाती है। तो पूरा जो इनका स्ट्रेस था, जो भी थकान हो गई थी यात्रा से, वो सब मिट गई। वो सोचने लगे कि पर्यटन का भी अपना ही आनंद होता है। पर्यटन बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है दोस्तों, क्योंकि अगर हम लोग ट्रैवलिंग करते हैं तो हमारा मन हमेशा आनंदित होता है। हमारे जो भी टेंशन वेंशन रहते हैं वो सब दूर हो जाते हैं कुछ दिनों के लिए। जब हम जीवन की कई सारी समस्याओं से जूझ रहते हैं तो निज-, उससे निजात पाने के लिए सबसे अच्छा तरीका है पर्यटन। पर्यटन आप करेंगे तो आपको हर मुसीबत से छुटकारा मिल सकता है, हर टेंशन से, हर समस्या से छुटकारा मिल सकता है। बदले हुए वातावरण के कारण मन तरोताज़ा हो जाता है तथा शरीर को कुछ समय के लिए विश्राम मिल जाता है। बिल्कुल सही, शरीर हमारा, शरीर को मतलब कि हमारी बॉडी को थोड़े समय के लिए आराम मिल जाता है। कुछ देर बाद हमारी टैक्सी मड़गांव में पाँच किमी दूर दक्षिण में स्थित कस्बा बेनालियम के एक रिसोर्ट में आकर रुक गई। अभी राइटर एक रिसोर्ट में पहुंच गए हैं।
यह रिसोर्ट राइटर ने पहले ही बुक कर लिया था, इसलिए औपचारिकता खाना पूर्ति कर हम आराम से आराम करने के इरादे से अपने अपने स्यूट में चले गए। अपने अपने स्यूट में ये चले गए आराम करने के इरादे से, क्योंकि सारी फॉर्मेलिटी इन्होंने पहले ही पूरी कर दी थी। इससे पहले कि हम कमरों से बाहर निकलें, आ, मैं आपको गोवा की कुछ खास बातें बता दूं। मतलब कि इससे पहले राइटर कमरों से बाहर निकलकर उनकी और वर्णन करें, उससे पहले उन वो कुछ खास बातें बताना चाहते हैं गोवा के बारे में। दरअसल गोवा जो है वो दो राज्यों में बटा हुआ है, दक्षिण गोवा और उत्तर गोवा। गोवा की राजधानी है पणजी और उस मांडवी नदी जो है वो उसके किनारे स्थित है। ये बोर्ड एग्जाम में आ चुका है दोस्तों। दक्षिण गोवा और उत्तर गोवा मतलब दो मार्क का आकृति के फॉर्म में आया था, जिसमें राजधानी पूछी थी, गोवा के दो भाग पूछे थे और नदी पूछी थी। तो जो मांडवी नदी है उसकी खास बात यह है कि वर्ष भर वो पानी से भरी हुई रहती है, फिर भी समुद्री इलाका होने के कारण उमस रहती है, पर हवा में जो नमी रहती है, ह्यूमिडिटी जो रहती है वो बनी हुई रहती है। शरीर चिपचिपा रहता है पर मुंबई जितना नहीं, क्योंकि यहाँ का क्षेत्र हरितिमा से भरपूर है। फिर भी धूप तो तीखी ही होती है, मतलब कि ठंडी हवाएं तो चलती हैं, नमी तो रहती है, बट फिर भी जो धूप रहती है वो तो तीखी रहेगी ही। यूँ तो गोवा अपने खूबसूरत सफ़ेद रेतीले तटों, महंगे होटलों तथा खास जीवन शैली के लिए जाना जाता है, लेकिन इन सब के बावजूद यह अपने में एक सांस्कृतिक विरासत में समेटे हुए है। मतलब कि ज़्यादातर तो ये अपनी लाइफ स्टाइल, बीचेस के लिए जाना जाता है, बट इसमें एक अलग ही संस्कृत मतलब ट्रेडिशंस हैं। यहाँ की शाम बड़ी अच्छी होती है, तो चलो इस शाम का आनंद लेने के लिए बेनालियम बीच की ओर चलें। मतलब कि गोवा में जो शाम होती है वो बहुत ही बढ़िया होती है, इसलिए राइटर बेनालियम बीच की ओर जा रहे हैं। आप भी चले क्योंकि बहुत ही खूबसूरत और तथा शांत जगह है बेनालियम। बेनालियम बहुत ही शांत जगह है और इसीलिए राइटर हमें उसके बारे में बताना चाहते हैं। दिन भर की थकान तथा उमस भरी गर्मी के बाद शाम को बीच पर जाना बड़ा अच्छा लग रहा था। रिसोर्ट से बीच की दूरी कोई एक किलोमीटर की ही थी, लेकिन जल्दी जल्दी चलने के बाद भी यह दूरी तय हो नहीं पा रही थी। मतलब सिर्फ एक किलोमीटर दूर ही था, फिर भी राइटर से वो दूरी तय नहीं हो पा रही थी। अरब सागर देखने की उत्साह बढ़ती रही, मतलब कि अरेबियन सी देखने के लिए इनका जो उत्साह था वो बढ़ने लगा। और तभी अचानक लहरों की आवाज़ सुनाई दी जो किसी रणभेदी की तरह हो, मतलब कि वो जो सोल्जर्स के गोलियों और बमों की आवाज़ होती है उस तरीके से इनको आवाज़ सुनाई दी। और हम सभी दौड़ पड़े, मतलब तुरंत राइटर वहाँ से दौड़ पड़े। सड़क पीछे छूट गई थी, इसलिए रेत पर तेज़ी से दौड़ना मुश्किल हो रहा था। मतलब अब सड़क तो थी नहीं, अब वो रेत पर दौड़ रहे थे, तो रेत पे दौड़ते समय पैर ज़मीन में धंस रहे थे, तो पूरी ताकत लगाकर भाग रहे थे राइटर। खूबसूरत समुंदर देखते ही मैं उससे जाकर लिपट गया। समुंदर में तुरंत जाकर राइटर कूद गए।
मतलब उस तरीके से नहीं, लिपट गए मतलब वहाँ पे जाकर सो गए। देखा होगा आप लोगों ने ऐसा कई जगह पर। इधर बच्चे रेत का घर बना रहे थे, लहरें उनका घर गिरा दे रही थी, पर फिर भी वह नया घर बनाने में जुट जाते। मतलब जो बच्चे घर बना रहे थे वो बार बार लहरें तोड़ दे रही थी, बट फिर भी वो हार नहीं मान रहे थे। आ, क्या वो ऐसा कर सकते थे कि जहाँ तक लहरें नहीं पहुँच पा रही थी वहाँ जाके घर बनाते तो शायद लहरें नहीं पहुँच पाती, बट वो वहीं पे काम कर रहे थे और यही क्रम चलता रहा। और उन्होंने बच्चों से सीखा कि अगर जीवन में आशावाद हो तो कुछ भी असंभव नहीं, क्योंकि कितनी बार लहरें तोड़ेंगी, कभी ना कभी तो वो हार मान ही जाएंगी। तो ये उन्होंने बच्चों से एक सीख सीखी। ये सब छोटे छोटे पार्ट्स है दोस्तों, एक चैप्टर में किस तरीके से अपने कहानी में, अपने व्यंग में लेखक छोटे छोटे पार्ट्स का उपयोग करते हैं, उससे कहानी की खूबसूरती बढ़ती है। अब जैसे इन्होंने यहाँ पर इसके बारे में बताया है, तो ऐसा अगर हम लोग कोई हम लोग को बोल दिया जाए कि गोवा के बारे में लिख के लाओ, तो इतना खूबसूरत हम लोग नहीं लिख पाएंगे। तो ये ख़ास बातें होती हैं। अगर आपको लेखक बनना है तो इन बातों पर आपको ध्यान रखना चाहिए। और शाम गहराने पर हम किनारे पर बैठ गए, मतलब कि जब शाम ज़्यादा होने लगी तो ये किनारे पर बैठ गए और मानो हर लहर कह रही हो कि बनने के बाद मिटना ही नियति है। मतलब कि जब लहर बार बार आ रही थी तो इन्हें ऐसा लग रहा था कि हाँ, बनने के बाद मतलब जो आता है वो एक दिन जाता है। यही जीवन का सत्य भी है। यहाँ एक मज़ेदार दृश्य भी देखने को मिला। लहरों की आवाज़ से बीच पक्षियों की टी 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 की आवाज़ भी आपका ध्यान अपनी ओर खींच लेती है। दरअसल ये पक्षी लहरों के साथ बहकर आई मछलियों का शिकार करने के लिए खड़े रहते हैं। किनारे पर ये मंडराते रहते हैं। अब तेज़ हवा के कारण एक ही दिशा में सीधे नहीं उड़ पाते हैं, तो सुस्ताने के लिए किनारे पर बैठ जाते हैं। यहाँ बैठे कुत्ते इसी बात का इंतज़ार करते हैं कि कब मौका मिले और पक्षियों पर झपट लें। बेचारे कुछ कुत्तों को तो सफलता कम ही मिलती है, क्योंकि पक्षी उड़ जाते हैं। पक्षियों का बैठना, कुत्तों का दौड़ना और पक्षियों का टी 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 कर उड़ जाना, यह दृश्य सैलानियों का अच्छा मनोरंजन करता है। सैलानी मतलब पंथी, जो ट्रैवलर्स होते हैं। इधर जैसे ही सूर्य देवता ने विदा ली, वैसे ही चंद्रमा की चांदनी में नहाकर समुद्र का नया ही चेहरा सामने आ गया। मतलब जैसे ही सूर्य गया, तुरंत चंद्रमा में इस तरीके से समुद्र दिख रहा था कि मानो वो एकदम अलग ही था, उसका आप लोग वर्णन नहीं कर सकते। तो अब समुद्र स्याह और भयावह दिखने लगा। भयावह मतलब डेंजरस दिखने लगा, बट अच्छा भी था। अगले दिन राइटर ने बस से गोवा घूमने की योजना बनाई। वैसे घूमने फिरने के लिए यहाँ पर बाइक किराए पर मिल जाते हैं, पर उन पर घूमना उन पर घूमने में मज़ा नहीं आता, क्योंकि बच्चों का बच्चों के कारण हमने बस से जाना मुनासिब समझा, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा थे और उनका साढ़ू साहब जी का भी परिवार था, तो मुश्किल था, तो इसलिए उन्होंने बस का फ़ैसला किया। यहाँ सी फूड की अधिकता होने के कारण शाकाहारी पर्यटकों का सुस्वादु भोजन की समस्याओं से दो चार होना पड़ता है। मतलब यहाँ पे सी फूड ज़्यादा मिलता है, मछलियाँ हो गई, क्रैब्स हो गए, ये सब ज़्यादा मिलते हैं, इसीलिए जो वेजिटेरियन लोग हैं, शाकाहारी लोग हैं, उनको खाने के लिए जूझना पड़ता है, दो चार होना पड़ता है।
काफ़ी भटकने के बाद अच्छा भोजन मिल गया तो समझो किस्मत अच्छी, और जेब ढीली तो होगी ही। मतलब कि अगर आपको कहीं पे अच्छा भोजन मिल भी गया शाकाहारी तो वहाँ पे आपका जेब ढीला होना तय है, क्योंकि इतने महंगे फूड्स रहते थे। गोवा में आप जाओगे तो आपको तीस रुपए की छः पानी पूरी मिलेगी, तो सोचिए आप लोग कितना ज़्यादा फ़र्क है। मुंबई में तो आपको बहुत ज़्यादा मिल जाती है, गाँवों में भी आपको ज़्यादा मिल जाती है, बट आप गोवा में जाओगे तो तीस की छः, तो सोचिए आप लोग कितना ज़्यादा फ़र्क है। तो अगर आपको कहीं पे वहाँ पे भी शाकाहारी खाना मिल भी गया तो आपकी जेब ढीली होनी तय है, बहुत खर्चा हो जाता है। यह समस्या राइटर को पहले से पता थी, इसलिए उन्होंने अपने रिसोर्ट के स्यूट में जो भी खाना उपलब्ध था वो किचन में ही भोजन करते थे। मतलब रिसोर्ट के किचन में ही भोजन करते थे ताकि उन्हें ज़्यादा प्रॉब्लम्स ना हो, बाहर खाना ना खरीदना पड़े। सबसे पहले राइटर अंजुना बीच पहुँचे। गोवा में सबसे छोटे बड़े कस्बे करीब चालीस बीच हैं, लेकिन प्रमुख सात या आठ ही हैं। मतलब चालीस बीच हैं वैसे तो, पर फेमस सिर्फ सात या आठ हैं। अंजुना बीच जो है वो नीले पानी वाला पथरीला बहुत ही खूबसूरत बीच है। इसके एक और लंबी सी पहाड़ी है जहाँ से बीच का मनोरम दृश्य देखा जा सकता है। समुद्र तक जाने के लिए थोड़ा नीचे उतरना पड़ता है। नीला पानी काले पत्थरों पर पछाड़ खाता रहता है। पानी ने काट काट कर इन पत्थरों को नई छेद कर दिए हैं, कई छेद कर दिए हैं। मतलब पानी जो रहता है वो अपने लगातार जो भी अटैक रहता है उसका लगातार अटैक करते रहता है पत्थरों पर, और लास्ट में पत्थर हार मान ही जाते हैं, जिससे पत्थर कमज़ोर हो जाते हैं। साथ ही समुद्र में काफ़ी पीछे हटने हट जाने से कई पत्थरों के बीच में पानी भर गया है। मतलब कि जैसे जैसे समुद्र पीछे चला जाता है वैसे वैसे पत्थरों में पानी रह जाता है, तो वो पानी से भी क्रैक्स आ जाते हैं पत्थरों में। इससे वहाँ कई कई ने अपना घर बना लिया है, इससे वहाँ कई ने अपना घर बना लिया है। फिसलने का डर हमेशा बना रहता है, लेकिन संघर्ष में ही जीवन है। अब यहाँ पे एक और सीख दी ना राइटर ने कि स्ट्रगल में ही तो जीवन है, जीवन में संघर्ष नहीं करोगे तो क्या करोगे, संघर्ष के बिना कुछ नहीं मिलने वाला है। इसलिए यहाँ घूमने का भी अलग आनंद है। यहाँ युवाओं का दल तो अपनी मस्ती में डूबा रहता है, लेकिन परिवार के साथ आए पर्यटकों पर्यटकों का ध्यान अपने बच्चों के खतरों को सावधान कराने में ही लगा रहता है। मतलब कि जो भी जो नौजवान आए हैं, अकेले आए हैं, तो वो तो घूमते रहेंगे, वो अपनी मस्ती में डूबे रहेंगे, बट जो अभी बड़े लोग हैं उनको अपने बच्चों की देखभाल करनी है, उन्हें बताना है कि यहाँ नहीं जाना है, दिशा निर्देश देना है, तो इनमें ही उनका ध्यान लगा रहता है। राइटर कहते हैं कि मैंने देखा कि समुद्र किनारा होते हुए भी मेनालियम बीच तथा अंजुना बीच का अपना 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 सौंदर्य है। मतलब सबका अपना अपना सौंदर्य है।
बेनालियम बीच रेतीला तथा उथला है। यहाँ मछुआरों यह मछुआरों की पहली पसंद है। मतलब यहाँ पर ज़्यादा मछलियाँ पाई जाती हैं, फिर आसानी से मछलियाँ पाई जाती हैं। यहाँ सुबह सुबह बड़ी मात्रा में मछलियाँ पकड़ी जाती हैं, लेकिन मज़े की बात यह है कि इतनी सारी मछलियाँ स्थानीय बाज़ारों में भी बेची जाती हैं। मतलब कि यहाँ से जो भी मछलियाँ पाई जाती हैं वो स्थानीय बाज़ारों में ही बेची जाती है। इनका निर्यात बिल्कुल भी नहीं होता। इसके विपरीत अंजुना बीच गहरा और नीले पानी वाला है। अब जो बेनालियम बीच था उसके विपरीत जो अंजुना बीच है वो गहरा है और नीले पानी वाला है। यह बॉलीवुड की पहली पसंद है। मतलब यहाँ पर शूटिंग्स बहुत ही ज़्यादा होती हैं। यहाँ कई हिट फिल्मों की शूटिंग हुई है। दोनों बीच व्यावसायिक हैं, मतलब कि दोनों जो बीच हैं वहाँ पर इकोनॉमिक बहुत अच्छा है, बिजनेस बहुत अच्छा चलता है। और पर मूल अंतर व्यवसाय की प्रकृति का है। मूल अंतर क्या है? व्यवसाय की प्रकृति का, नेचर का। इसके बाद हम लोग दिन भर पणजी शहर देखते रहे। और इसके बाद राइटर दिन भर पणजी शहर देखते रहे और घूम फिर कर शाम को राइटर पहुँचे कलिंगवुड बीच पर। यह काफ़ी रेतीला तथा गोवा का सबसे लंबा बीच है, जिसकी लंबाई तीन से चार किलोमीटर तक है। यहाँ पर्यटक बड़ी संख्या में आते हैं। यही कारण है कि स्थानीय लोगों के व्यवसाय के का केंद्र भी है। यहाँ कई प्रकार के वाटर स्पोर्ट्स होते हैं, जिनमें कुछ तो हैरत अंगेज़ हैं जिन्हें देखने में ही आनंद आता है। आप भी अपनी रुचि के अनुसार हाथ आजमा सकते हैं। मैंने कई खेलों में हिस्सा लिया, लेकिन सबसे अधिक रोमांच पैराग्लाइडिंग में पैराग्लाइडिंग में आया। राइटर ने पैराग्लाइडिंग की। काफ़ी ऊंचाई से अथाह अथाह जल राशि को देखना जितना विस्मयकारी है, उतना ही भयावह भी है। मतलब कि जितना अच्छा लगता है ऊपर से नीचे तक देखना, उतना ही डरावना भी। दूर दूर तक पानी पानी, तेज हवा और रस्सियों से हवा में लटक रहे लटके हम हम यानी मैं और मेरी पत्नी। दोनों डर भी रहे थे और खुश भी रहे थे। डर इस बात का था कि छूट गए तो गए, और खुशी इस बात की थी कि हम लोग रोमांचक दृश्य पहली बार देख रहे थे। सचमुच अद्भुत, वो भी उन्हें बहुत ही ज़्यादा अद्भुत लगा। हम यहाँ चार छः दिन से एक ही दिनचर्या को फॉलो कर रहे थे। सुबह जल्दी उठना, फटाफट नाश्ता करना और दिन भर घूम फिर कर थक कर शाम को रिसोर्ट आकर थकान मिटाने के लिए पूल में तैरना। एक दिन कोलवा बीच पर हमने बोटिंग का भी आनंद लिया। एक दिन ये कोलवा बीच पर गए और वहाँ पे इन्होंने बोटिंग का आनंद लिया। यहाँ हमने डॉल्फिन मछलियाँ देखी। हालांकि ये छोटी थी पर बच्चों बच्चों ने अच्छा आनंद लिया। इस दौरान यह न यहाँ नवरात्रि तथा दशहरा पर्व मनाने का सौभाग्य भी प्राप्त हुआ। राइटर ने वहाँ पर नवरात्रि तथा दशहरा भी मनाया। उत्तर भारत में जिस तरह हर घर तथा गली मोहल्ले में माँ दुर्गा की घट स्थापना कर तथा लड़कियों द्वारा गरबा का पर्व मनाया जाता है, ऐसा ही यहाँ भी होता है। मतलब जिस तरीके से हम लोग गरबा मनाते हैं, उसी तरीके से गोवा में भी होता है। रावण का पुतला कहीं भी नहीं जलाया जाता है। रावण का पुतला कहीं भी नहीं जलाया जाता क्योंकि उससे बहुत ही ज़्यादा पॉल्यूशन होता है। सुबह से लोग अपने वाहनों की सफाई कर उनकी पूजा करते हैं। अब गोवा में लोग अपने व्हीकल्स की पूजा करते हैं और शाम को भगवान की एक पालकी लेकर मंदिर जाते हैं। इसके बाद एक पेड़ विशेष पत, विशेष की पत्तियाँ, मतलब कि कोई एक पेड़ है जो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है, उसकी पत्तियाँ तोड़कर लोग एक दूसरे को देकर बधाई देते हैं। सबकी अपनी अपनी सांस्कृतिक परंपरा है, वैसे ही गोवा की भी है। इतने कम दिनों में मैं गोवा को पूरा देख समझ तो नहीं पाया, पर इतना ज़रूर समझ गया कि पश्चिमी फैशन और सभ्यता में रचा बसा होने के बावजूद यह भारतीय संस्कृति की को पूरी तरह से आत्मसात किए हुए है। मतलब भले ही यहाँ पे वेस्टर्न स्टाइल्स हैं, लोग बॉलीवुड से आते हैं, हॉलीवुड से आते हैं, मॉडर्न लोग हैं यहाँ पे, बट फिर भी यहाँ पे जो भारत का ट्रेडिशन है, भारत का जो कल्चर है, वो अपने आप में समेटे हुए रखा है गोवा। पर्यटक फैशन के रंग में कुछ देर के लिए भले ही स्वयं को रंग कर चले आते हों, लेकिन स्थानीय लोग अपनी सांस्कृतिक परंपरा को उंगली अब भी पकड़े हुए हैं। मतलब जो स्थानीय लोग हैं जो कि गोवा में ही रहते हैं, उन लोगों ने इसकी उंगली अभी भी पकड़ी हुई है, वो अभी भी भारत के कल्चर को ही फॉलो करते हैं, भले ही वो गोवा के हैं। बाकी जो पर्यटक आते हैं गोवा में घूमने आते हैं, वो भले ही रंगीन हो जाते हैं थोड़ा। तो ये था हम लोगों का गोवा जैसे मैंने देखा पार्ट। इस ये थोड़ा बड़ा है, थोड़ा बोरिंग भी लगा होगा आपको। और कोई डाउट आता है तो आप लोग comment box में लिखें। ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको आ सकता है बोर्ड एग्जाम में। और इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्वमत है। इम्पॉर्टेंट स्वमत ये है कि पर्यटन, पर्यटन मतलब होता है ट्रैवलिंग। तो ट्रैवलिंग पे आपको कई सारे टॉपिक के स्वमत आ सकते हैं, सो बी केयरफुल। आप लोग चैप्टर को अच्छे से पठन करें, तीन चार बार रीड करें, इससे ज़्यादा आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इससे आपका काम बन जाएगा। Just focus on grammar and writing skill. Next video में मिलेंगे तो हम लोग पढ़ेंगे एक नई कविता गिरधर नागर, जिसकी लेखिका हैं मतलब कवित्री हैं संत मीराबाई।